Hello student, good morning. Welcome to my online class. Hindi second grammar lesson five सर्वनाम। स्टूडेंट, आज हम लेसन फाइव के एक्सरसाइज को समझते हुए राइट करते हैं और लर्न करते हैं। फर्स्ट एक्सरसाइज आपका है रंगीन सर्वनाम शब्द के सही भेद के सामने सही लगाइए। क्या करना है? जो सर्वनाम शब्द सही है उसके सामने क्या लगाना है? सही का निशान लगाना है। सेंटेंस देखते हैं, मैंने खाना खाया। तो रंगीन शब्द इसमें क्या है? मैंने। तो मैंने क्या है? सर्वनाम है। तो इसमें थ्री ऑप्शन दिए हैं कि मैंने कौन सा सर्वनाम है, पुरुषवाचक सर्वनाम है या निजवाचक सर्वनाम है या संबंधवाचक सर्वनाम है। तो हम आपको बताए थे कि पुरुषवाचक में क्या होते हैं? पुरुषवाचक के तीन भेद होते हैं, उत्तम पुरुष, मध्यम पुरुष और अन्य पुरुष। उत्तम पुरुष में मैं का प्रयोग होता है, मध्यम में तुम का प्रयोग होता है और अन्य में वह वे का प्रयोग होता है। तो यहाँ पर मैंने आया है तो मैंने कौन सा वा कौन सा वाचक होगा? तो यहाँ पर पुरुषवाचक होगा, ठीक है। मैंने क्या कौन सा वाचक होगा? पुरुषवाचक। पुरुषवाचक के भी तीन भेद हैं, उसमें कौन सा होगा? उत्तम पुरुष। ओके, अब हम चलते हैं अपने सेकंड सेंटेंस पर। वह अपने आप चला गया। इसमें रंगीन शब्द क्या है? अपने आप। अपने आप सर्वनाम कौन सा सर्वनाम है? प्रश्नवाचक है। अपने आप बताइए, प्रश्नवाचक है? नहीं। निजवाचक? यस। अपने आप क्या है? अपने आप चला गया। तो यहाँ पर निजवाचक, स्वयं स्वयं काम कर लिया, किसी की सहायता नहीं लेनी पड़ी, है ना। निजवाचक सर्वनाम। निज मीन्स जहाँ स्वयं के लिए हो। थर्ड सेंटेंस देखते हैं, जो जैसा करेगा वैसा भरेगा। जैसा कलर है और वैसा, जैसा वैसा क्या है? संबंध। जैसा करोगे वैसा भरोगे, है ना। जो जैसा करेगा वैसे ही तो भरेगा। जैसा और वैसा क्या है? संबंधवाचक। निश्चयवाचक तो नहीं है, संबंधवाचक। जैसा वैसा क्या है? संबंध वाचक। फोर्थ सेंटेंस देखते हैं, तुम्हारे हाथ में क्या है। अब बताइए क्या क्या कौन क्या सर्वनाम कौन सा वाचक है? अनिश्चयवाचक, निश्चयवाचक, प्रश्नवाचक। यहाँ पर क्या शब्द से क्वेश्चन कर रहे हैं ना, तो यहाँ पर प्रश्नवाचक हो जाएगा।
फिफ्थ चलते हैं, यह सरला का घर है। यह कलर में दिया गया है। सरला का घर है, कौन सा? यह निश्चित है। सरला का घर कौन सा है? यह निश्चित, उनको पूरी तरह से निश्चित है कि यह सरला का ही घर है। तो यहाँ पर निश्चयवाचक सर्वनाम पर सही का टिक लगा देंगे। अब हम चलते हैं अपने सेकेंड एक्सरसाइज पर। उचित सर्वनाम लिखकर वाक्य पूरे कीजिए। रेखा ने, यहाँ पर कुछ सर्वनाम दिए गए हैं, उसमें से जो जहाँ पर सही हो, उचित होगा, वहाँ पर फिलअप किया जाएगा। तो हम देखते हैं, रेखा ने जो चाहा, जो है ना यहाँ पर, वह पाया। रेखा ने जो चाया, चाहा वह पाया। बहुत अच्छा भोजन बनाया है, तो इसमें से कौन सा सही होगा? यहाँ पर हम तुमने तुमने बहुत अच्छा भोजन बनाया है। देखो वहाँ खड़ा है, क्वेश्चन मार्क लगा है, क्वेश्चन मार्क है तो इसलिए यह क्या होगा, प्रश्नवाचक होगा। तो यहाँ पर कौन सर्वनाम वहाँ पर राइट कर देंगे, कौन सर्वनाम इस सेंटेंस में राइट। देखो वहाँ कौन खड़ा है। फिर देखते हैं हम फोर्थ, घर में कोई नहीं है, घर में नहीं है कोई, फर्स्ट में देख रहे हैं ना, घर में कोई नहीं है। लास्ट देखते हैं, फल लेने बाजार जाना है, किसे? कोई, जो, वह, तुम्हें, कौन, मुझे, मुझे फल लेने बाजार जाना है। स्टूडेंट हम चलते हैं अपने थर्ड एक्सरसाइज पर। वाक्य पढ़कर सही गलत के सामने गलत का चिन्ह लगाइए। संज्ञा के स्थान पर सर्वनाम शब्दों का प्रयोग किया जाता है। संज्ञा के स्थान पर सर्वनाम शब्दों का प्रयोग किया जाता है, बिल्कुल सही है। संज्ञा के स्थान पर क्या प्रयोग किया जाता है? सर्वनाम। तो सेंटेंस सही है। संज्ञा का प्रयोग सर्वनाम की जगह नहीं होता। संज्ञा का प्रयोग सर्वनाम की जगह नहीं होता, ये सेंटेंस रॉन्ग है। ठीक है, रॉन्ग। फिर सर्वनाम के तीन भेद होते हैं, ये भी रॉन्ग है कि सर्वनाम के सिक्स भेद होते हैं। थर्ड भी रॉन्ग सेंटेंस है। पुरुषवाचक सर्वनाम तीन प्रकार के हैं, यस पुरुषवाचक तीन प्रकार के हैं, राइट हो जाएगा। ठीक है ना, उत्तम पुरुष, मध्यम पुरुष और अन्य पुरुष। लास्ट है प्रश्न पूछने के लिए प्रयोग किए गए शब्द अनिश्चयवाचक सर्वनाम होते हैं कि प्रश्नवाचक सर्वनाम का प्रयोग होता है प्रश्न पूछने के लिए। ये सेंटेंस गलत है, ठीक है ना, यहाँ पर हम रॉन्ग का तो रंग टिक कर दिए हैं। अब देखती हैं हम फोर्थ, यह मेरा मित्र है। तो सर्वनाम शब्द को बहुवचन में बदलकर वाक्य दोबारा लिखिए। सर्वनाम शब्द एक कलर में दिए गए हैं, इनका क्या करना है? बहुवचन बनाना है। यह मेरा मित्र है, तो ये मेरे मित्र हैं हो जाएगा। वह का बहुवचन क्या होगा? वह मीठा आम है। वह, वह को बहुवचन चेंज करना है, वे। वह का बहुवचन वे, वे मीठे, मीठा का क्या हो जाएगा? मीठे आम हैं। मैं कल बाग में जाऊंगा। मैं का बहुवचन हम, हम कल बाग में जाएंगे। लास्ट है मेरा कपड़ा सूख गया है। मेरा का बहुवचन हमारा, हमारा कपड़ा सूख गया है। फिफ्थ सर्वनाम, सही सर्वनाम के अनुच्छेद पूरा कीजिए। हे वृक्ष तुम महान हो, तुमसे हमें फल पत्ते छाया औषधि ऑक्सीजन मिलती है। तुम्हारे शरीर पर पक्षी का घर बना, पक्षी घर बनाते हैं। तुम्हें, तुम, तुम्हें देखकर सब क्या होते हैं? खुश होते हैं। तुम ही हमारा जीवन हो। स्टूडेंट होमवर्क में एक्सरसाइज फिलअप करोगे और लर्न करोगे। Thank you.